भारत के एक बड़े सहर के पास एक गाउं अपनी खुसहाली के लिए परसिद्ध था एक व्यक्त उस गाउं की खुसहाली का कारण जानने के लिए सुभा सुभा वहां पहुंचा गाउं में पहुंचते हुए उसे एक काफी साब दिखाई दिया उसने सोचा यहां रुक कर लोगों को देखता हूं सायद पता चल जाए यहां की खुसहाली का कारण वहां पर काफी देर तक वहां लोगों को देखता रहा और पता लगाने की कोशिश करता रहा कि आखिर यहां गाउं क्यों अपनी खुसहाली के लिए प्रशिद्ध है थोड़ी देर के बाद वहां पर एक अमीर व्यक्ति आया और उसने दो कप काफी का ऐसा देते हुए वेटर से कहा व्यक्ति दीवार के तरफ देखने लगा लेकिन उसे वहां कोई नजर नहीं आया और वेटर उस व्यक्ति को काफी देने के बाद दीवार पर एक कप काफी लिखा हुआ कागज चिपका देता है व्यक्ति को समझ में नहीं आया कि आखिर इसका मतलब क्या है उसने कुछ दिर और रुख कर कागज का मतलब समझना चाहा व्यक्ति सोचा एक मजदूर को काफी पर इतना पैसा खर्च करना समझदारी की बात नहीं है उस दिवार से एक कप कॉफी वेटर ने मजदूर से बिना पैसे लिए एक कप कॉफी दी और दिवार पर लगे धेर सारे कागच के टुकड़ों में से एक कप कॉफी लिखा एक टुकड़ा निकाल कर कूड़े दान में डाल दिया व्यक्ति को अब सारी बात समझ में आ गई थी गाओं के लोगों का जरूरत मंदों के प्रतियार वाया देखकर वाब भाव भी भोर हो गया था उसे लगा सच्मुच लोगों ने मदद का कितना अच्छा तरीका निकाला है जहां एक गरीब मजदूर बिना अपना आत्म सम्मान कम किये एक अच्छी सी कौफी साप में खाने पीने का आनन्द ले सकता है